Look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there there's a good guy, but he runs away.
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विपुल और आप देख रहे हैं Sharmaji vlogs. सो आज के इस वीडियो पर हम बात करने जा रहे हैं दोस्तों the new age baleno 2022 model. तो सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं लुक, काफ़ी नया Colour आपको दिख पा रहा होगा, ये काफ़ी शानदार लग रहा है। Lux biege colour आपको दिख पा रहे हैं, ये एकदम न्यू Colour आया है ये इस बलेनो में। और क्या क्या चीज़ें इसमें चेंजेस रहती हैं वो भी आज सारी बात करते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले इसकी फ्रंट से ही शुरुआत करते हैं। सो आपसे सबसे पहले इसकी हेडलाइट्स की बात करते हैं दोस्तों। तो आपको उसमें ऑल न्यू हेडलाइट्स मिल जाती हैं प्रोजेक्टर हेडलैम्प के साथ में। ये Delta varient है दोस्तों, देख सकते हैं आप लोग। फ्रंट में आपको न्यू ग्रिल मिल जाती है दोस्तों, इसमें नेक्स्ट वेव ग्रिल आपको इसमें बोल सकते हैं, क्रोम फिनिश के साथ में। सुजुकी का बड़ा सा लोगो मिलता है, काफ़ी बढ़िया लग रहा है दिखने में। प्लस ये Colour जो है ये काफ़ी यूनिक है अपने आप में, तो काफ़ी बढ़िया लग रहा है दिखने में भी। आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल जाते हैं Delta varient में। अब बात करते हैं इसके आगे की तरफ की, तो आपको इंजन स्पेसिफिकेशन प्लस लेंथ वगैरह ये सारी चीज़ों की बात करते हैं। तो 88 बी एच पी की पावर मिलती है आपको दोस्तों 6000 आर पी एम पे, और 113 एन एम का टॉर्क आपको दे देती है ये गाड़ी चौवालीस सौ आर पी एम पे। 22.35 का एवरेज क्लेम है इसमें आपका कंपनी से। प्लस आपको अगर इसके इंजन स्पेसिफिकेशन की बात करें तो 1.2 लीटर यानी ग्यारह सौ सत्तानवे सी सी का आपको इंजन इसमें मिल जाता है दोस्तों। अब बात करते हैं इसके लेंथ की, तो तीन हज़ार नौ सौ नब्बे एम एम की इसमें लेंथ है आपकी। और विड्थ की अगर बात करें तो सत्रह सौ पैंतालीस एम एम का आपको इसमें विड्थ मिल जाता है गाड़ी में। प्लस अगर हाइट की बात करें तो पंद्रह सौ एम एम की आपको इसमें हाइट मिल जाती है गाड़ी में। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसके गाड़ी के साइड लुक के बारे में। तो सबसे पहले देख सकते हैं आप लोग इसमें ओ आर वी एम आपको इसमें इंडिकेटर मिल जाते हैं ओ आर वी एम में। प्लस अगर इसके वन सेवेंटी एम एम का जी सी आपको इसमें देखने को मिल जाता है, यानी ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी अच्छा खासा इसमें आपको प्रोवाइड किया गया है दोस्तों। पंद्रह इंच के आपको इसमें टायर्स मिल जाते हैं जो कि व्हील स्टील के साथ में ही आएंगे, आपको अलॉय व्हील्स इसमें प्रोवाइड नहीं होते हैं Delta varient में। अगर इसकी वारंटी की अगर बात करें दोस्तों तो दो साल और चालीस हज़ार किलोमीटर की आपको इसमें वारंटी भी कंपनी के साथ में मिल जाती है। उसके बाद में आप इसको एक्सटेंड करवा सकते हैं दोस्तों। अब बात करते हैं इसके दोस्तों बॉडी क्वालिटी वगैरह की, और साइड लुक एक बार ऑफ देख लीजिए आप, तो काफ़ी ज़बरदस्त है। और सैंतीस लीटर का आपको फ्यूल टैंक इसमें दे दिया गया है लेफ्ट हैंड साइड में। प्लस अगर रिवर्स अगर पीछे की बात करें तो टेल लाइट पूरी की पूरी ऑल न्यू है इसमें, देख सकते हैं आप लोग। इसमें टेल लाइट कुछ इस तरह की दी हुई है, थोड़ी आगे की तरफ बढ़ती हुई, बलेनो ऑल न्यू पूरा नए तरह के फॉन्ट में लिखा हुआ है। प्लस सुजुकी का लोगो आपको इसमें प्रोवाइड किया गया है पीछे की तरफ। एंड कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए Colour कैसा लग रहा है आपको ये। अब इसका बूट स्पेस देख लेते हैं। तो बूट स्पेस रहने वाला है इसका दोस्तों तीन सौ अट्ठारह लीटर का बूट स्पेस, जो अच्छा खासा इसमें आपको प्रोवाइड किया गया है। प्लस अगर बात करें इसके नीचे स्टेपनी की, तो स्टील व्हील आपको इसमें प्रोवाइड किया गया है दोस्तों। बूट लाइट आपको इसमें Delta varient में नहीं मिलती है, पार्शियल ट्रे आपको इसमें मिल जाती है।
अब बात करते हैं इसके और भी कुछ चीज़ों की। तो पार्किंग सेंसर आपको इस गाड़ी में मिल जाते हैं, रिवर्स कैमरा आपको इसमें नहीं मिल पाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों इंटीरियर की। तो देख सकते हैं स्टीयरिंग कुछ इस तरह का आपको मिलने वाला, दो एयरबैग आपको इसमें मिल जाते हैं गाड़ी में, A B S plus E B D के साथ में। ये देखिए कुछ इस तरह का आपको स्पीडोमीटर मिलता है ऑल न्यू, तो एम आई डी के साथ में 4.2 टी एफ टी आपको इसमें एम आई डी प्रोवाइड की गई है दोस्तों। क्या क्या ऑप्शन आ जाता है इसमें देख लेते हैं। तो रेंज वगैरह और ये सब सारी चीज़ें आपको इसमें मिल जाती हैं। प्लस सेवन इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है आपको, जो कि पहले वाले जेटा वेरिएंट में आता था, जो ओल्ड बलेनो में, वो आपको इसमें डेल्टा में ही मिल जाएगा। ये काफ़ी एक अच्छी चीज़ दी हुई है। एंड एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले दोनों का ही सपोर्ट आपको इसमें मिल जाता है। डैशबोर्ड कुछ इस तरह का दिया हुआ है, बीच में सिल्वर फिनिश है और ऊपर नीचे ब्लैक एंड ब्लू कलर का आपको डैशबोर्ड मिल जाता है। प्लस ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल आपको मिल रहा है। गियर लीवर कुछ इस तरह का दिया हुआ है। प्लस यहाँ पे आपको कुछ थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है, बोतल होल्डर या कप होल्डर कह सकते हैं आप। हैंड रेस्ट आपको इसमें नहीं मिलता, अलग से फिटमेंट करवाना पड़ेगा एज ए एक्सेसरीज। और कुछ इस तरह का आपको इसमें ग्लव बॉक्स स्पेस मिल जाता है दोस्तों। काफ़ी सही दे रखा है। प्लास्टिक क्वालिटी भी काफ़ी बेटर कर दी है पहले के मुकाबले, थोड़ी हैवी लग रही है। एंड अब बात करते हैं इस तरफ के कंट्रोल्स की। तो आप देख सकते हैं जो ए का साइन और ऑफ बना हुआ है, तो इग्निशन स्टार्ट स्टॉप बटन दिया हुआ है इसमें। अगर क्लच प्लेस कर देंगे तो गाड़ी आपकी चालू हो जाएगी और क्लच छोड़ देंगे तो गाड़ी बंद हो जाएगी। हैज़ार्ड लाइट के साथ में ही आपको इंटीरियर्स की लाइटिंग दी हुई है एंड मिरर आपको यहाँ प्रोवाइड किया गया है। देन अब इसके स्पीडोमीटर एक बार वापस से देख लीजिए आप, काफ़ी बढ़िया लग रहा है दिखने में। अब पीछे का रिवर्स और आपको स्पेस वगैरह और दिखा देते हैं। तो कुछ इस तरह का आपको इसमें बैक डोर का पैनल मिलने वाला दोस्तों। यहाँ पे आपको इस तरह के कुछ फिनिश मिलेगी क्लॉथिंग में। देन आपको रियर एसी वेंट आपको नहीं मिलने वाला है यहाँ पे, वो टॉप और सेकंड टॉप में ही मिल पाएगा आपको। चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है। सिटिंग कुशनिंग काफ़ी अच्छी की गई है, बैक सपोर्ट वगैरह काफ़ी अच्छा है इस बार। सीट्स में स्पेस काफ़ी ज़्यादा मिल जाता है बैठने में, स्पेस के मामले में कोई कमी नहीं है कि स्पेस कम कर दिया हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। डैशबोर्ड कुछ इस तरह का दिखाई देगा आपको पीछे से।
तो दोस्तों गाड़ी ओवरऑल काफ़ी प्रैक्टिकल और काफ़ी बढ़िया कर दी गई है पहले के मुकाबले, जैसा कि आपने देखा वीडियो में। और कलर भी काफ़ी अच्छे अच्छे इसमें ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, जिसमें से एक ये कलर है Lux biege colour आपको इसमें मिल रहा है। ये काफ़ी अच्छा लगता है दिखने में ये भी। तो दोस्तों अगर इसके सस्पेंशन की बात करें तो आपको ऑल न्यू सस्पेंशन मिलते हैं इसमें न्यू बलेनो में। फ्रंट में आपको मिलता है इसमें MacPherson strut and rear suspension आपको मिलता है टोरिजन बीम, जो कि काफ़ी इंप्रूव किया हुआ है पहले के मुकाबले। तो गड्ढे वगैरह आपको इतने ज़्यादा फील नहीं होंगे अब। फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम मिलता है आपको। प्लस अगर इसके बात करें टर्निंग रेडियस की तो 4.9 मीटर का आपको टर्निंग रेडियस मिल जाता है। और स्टीयरिंग आपको इलेक्ट्रिक ही मिलता है इसमें।
बाकी एक कलर ऑप्शन की बात करें अगर दोस्तों तो इसमें बता देता हूँ आपको कौन कौन से कलर ऑप्शन इसमें मिलने वाले हैं आपको। एक तो नेक्सा ब्लू मिलता है, ग्रैंडियर ग्रे मिलता है, splendid silver, opulent red, pearl acrylic white, ये पांच कलर ऑप्शन आपको इसमें मिल जाते हैं दोस्तों, और भी इसके Lux biege के अलावा। सो दोस्तों अगर इसका ऑन रोड Price की अगर बात करें तो कोटा राजस्थान में आपको इसके ऑन रोड Price रहने वाली है आठ लाख तिरसठ हज़ार रुपये ऑन रोड, जिसमें आपको ओवरऑल सारी चीज़ें मिल रही हैं, जैसे कि सुजुकी कनेक्ट और फाइव ईयर वारंटी, तो सारी चीज़ें इसमें एड ऑन है। तो दोस्तों अगर गाड़ी के बारे में आपको कुछ भी इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो मैं आपको शोरूम का नंबर प्रोवाइड करवा देता हूँ, तो आप, आप चाहें तो गाड़ी की बुकिंग भी करा सकते हैं और कुछ सवाल पूछना चाहें तो वो भी पूछ सकते हैं। तो नंबर लिखिए आप double seven two seven double zero six four three four, मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा इसको। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो काफ़ी पसंद आएगा आपको, पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करना Sharmaji vlogs को। और जहाँ तक आपको इन्फॉर्मेशन की बात रही तो मैंने नंबर प्रोवाइड करवा दिया है, तो आप कुछ भी सवाल हो उस पर पूछ सकते हैं। और अगर आपको गाड़ी की डिलीवरी भी चाहिए या फिर बुकिंग भी करवानी है तो आप इजीली इसमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं दोस्तों। सो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys.